जय हिंद future officers, welcome to iasorigin। देखिए गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही डेंजर, मतलब ये कहीं ना कहीं हर व्यक्ति इसके बारे में जानता है, that one is left-wing extremism in India. Bharat इस समस्या से काफी ज्यादा समय से परेशान है। क्यों परेशान है इसके बारे में हम लोग समझेंगे। Left-wing extremism होता क्या है ये भी हम जानेंगे। समस्या क्या है, समस्या के साथ साथ समाधान क्या है, सरकार ने किन कदम को लिया है और सबसे इंपॉर्टेंट ये न्यूज में क्यों है, ये सब हम लोग देखने वाले हैं Left-wing extremism के टॉपिक पे। So we move on to the topic. You can see here title क्या है, भारत का कैंसर। भारत का सबसे बड़ा कैंसर। कैंसर क्या होता है सबसे पहले तो आप ये समझिए। कैंसर you know very well, कोई भी चीज का सड़ना, जैसे कोई बॉडी पार्ट है वहां पे सड़न स्टार्ट हो गई, that is what we call the cancer, right. तो ये जो है Left-wing extremism भारत का सबसे बड़ा कैंसर है। अब क्यों है इस पे हम लोग डिस्कस करेंगे। You can see the map of India here, right. Map of India, यहां पर अगर आप नोटिस करेंगे भारत का ऑलमोस्ट 40 टू 50% एरिया ऐसा है जो कहीं ना कहीं 30 टू 40% बोल दें हम कि कहीं ना कहीं Left-wing extremism से पीड़ित है, right. So talking about it in detail, यहां पर एक पिक्चर को आप देख पा रहे होंगे और यहां पर आपको देखने को मिल रहा है आतंकवाद से भी बड़ा खतरा है नक्सलवाद। क्यों है? देखिए सबसे बड़ी चीज क्या है, आतंकवाद बाहर से आते हैं और अटैक करते हैं, लेकिन नक्सलवादी हम लोगों के बीच के ही लोग होते हैं, आतंकवाद में भी होते हैं लेकिन वो बाहर से आके अटैक करते हैं, राइट। लेकिन नक्सलवादी वो लोग होते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट वो Left-wing extremism वाले वो लोग होते हैं जो कि भारत में ही रहकर, भारत के ही क्षेत्र में रहकर, भारत के ही लोगों के बीच में रहकर गवर्नमेंट पे अटैक करते हैं या फिर गवर्नमेंट के इंफ्रास्ट्रक्चर पर अटैक करते हैं। क्यों करते हैं ये हम लोग डिस्कस करेंगे। एक कोटेशन है जो मैंने लिखा है, यहां पर आप देख सकते हैं, लॉ वॉक्स एट ऑल, मतलब जो कानून है हर, मतलब बोल सकते हैं भौंकता सब पे है, लेकिन काटता किस पे, but bites only at the poors, but bites only at the poors, the powerless, illiterate people, ignorant peoples, right? You can see here the law works at all, but bites only at the poor, the powerless, the illiterate and ignorant people. You can see here कि हमारे भारत में तकरीबन 70% जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं पॉवर्टी या फिर मतलब जो बोल सकते हैं ना वेल ऑफ नहीं है, और सबसे ज्यादा प्रॉब्लम उनको ही फेस करना पड़ती है। So talking about it in detail, right now why it is in news guys. अब देखिए यहां पर अगर आप देखेंगे तो India is maintaining separate data. News में क्यों है? क्योंकि अभी फिलहाल में गवर्नमेंट जो है सेपरेट डेटा मेंटेन कर रही है for incidents involving the left wing extremist, right. Government separate data तो ये न्यूज में हमेशा रहता है।
इंटरनल सिक्योरिटी का टॉपिक भी है आपके पेपर का यूपीएससी के, राइट। तो रिसेंट में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ये रिवील करा है। और ये ही नहीं, आप देखेंगे भारत ने काफी ज्यादा इंप्रूव भी करा है। Bharat like in India you witness there is you like slow down of all these problems related to left wing extremism in India. Now we move forward guys, यहां पर आप देख रहे हैं हमारे पूर्व प्रधानमंत्री जी ऑनरेबल मनमोहन सिंह जी, इन्होंने क्या बोला था और इन्होंने जो स्टेटमेंट बोला है ना ये लिटरली सही है। That is left-wing extremism is the biggest security threat for whole India. It is like the cancer as well as blot for whole India, right? तो ये इन्होंने स्टेटमेंट दिया, ये कहीं ना कहीं आप लिख सकते हैं। अब देखिए आपके समक्ष मैं बार-बार बोल रहा हूं Left-Wing Extremism, Left-Wing Extremism, लेकिन आपको यह समझना होगा कि extremism होता क्या है। ये वर्ड तो आप लोगों ने आजादी की लड़ाई में भी सुना होगा, भगत सिंह के बारे में भी सुना होगा कि वो कहीं ना कहीं एक्सट्रीमिस्ट गतिविधियों में आते थे, महात्मा गांधी जी थे, फिर ऐसे ही कुछ मॉडरेट लोग भी थे, राइट। लेकिन extremism यहां पर जो वर्ड यूज करा जा रहा है ना, ये भगत सिंह से रिलेटेड नहीं है, बट यहां पर ये जो यूज करा जा रहा है अभी प्रेजेंट के कंटेक्स्ट में मैं बात कर रहा हूं कि वो लोग जो इंटॉलरेंट होते हैं अपने थॉट्स के प्रति, राइट, मतलब उनका ऐसा है कि अरे चेंज कर लाना है, चेंज करना है तो कुछ मत करो, बम फोड़ दो, ठीक है। तो थॉट मतलब उनकी थॉट जो होते हैं ना वो मॉडरेट टाइप ऑफ नहीं होते। देन उनकी जो आइडियोलॉजी होती है वो कैसी होती है, रेडिकल होती है। रेडिकल मींस मतलब कंपोजिट आइडियोलॉजी नहीं है। रेडिकल मींस कि मारो धाड़ो तोड़ो फोड़ो, इस टाइप का एक हम बोल सकते हैं कि अटैक कर दो, ठीक है, सीधे सीधे अटैक करो, रेडिकल आइडियोलॉजी है। Then when we tend to change from one side of spectrum to another side, मतलब आप जैसे पहले थे, जैसे मॉडरेट में थे, अब वो मॉडरेट में नहीं रहे, अब क्या हुआ है, चेंज आ गया है, right. So that is also one of the biggest reason behind extremist. Then they are against the civilized society, कहीं ना कहीं जैसी सोसाइटी चल रही है उस सोसाइटी से अगेंस्ट ये काम करते हैं, right. Then use of violence also, ये वो लोग होते हैं जैसे सरकारी लोग हैं, सरकारी अधिकारी है, सरकारी मंत्री है, तो उनको डायरेक्टली अटैक करते हैं, डायरेक्टली वायलेंस का इस्तेमाल करके अटैक करते हैं, राइट। तो ये होता है extremism, जिसको हम लोग अतिवाद भी कहते हैं हिंदी में, राइट। अब गाइस आप लोगों के समक्ष एक और वर्ड आ रहा है लेफ्ट विंग। तो यहां पर जो वर्ड है लेफ्ट कहां से आया, देखिए लेफ्ट जो वर्ड आया है ना वो आया आपके पार्लियामेंट, ब्रिटेन आई थिंक शायद जो भी पार्लियामेंट था, लेकिन क्या होता है पार्लियामेंट में, जिस भी पार्लियामेंट में लेफ्ट साइड में जो लोग बैठे थे उनको लेफ्टिस्ट कहा जाता था, राइट साइड में जो लोग बैठते थे उनको राइटिस्ट कहा जाता था, और वहीं से लेफ्ट विंग और राइट विंग करके कॉन्टेक्स्ट या वर्ड जो है आया, राइट। अब आप देखिए यहां पर जो देख पा रहे हैं ना ये स्केल है, और इस स्केल में आप नोटिस करेंगे लेफ्ट साइड में लेफ्ट विंग लिखा हुआ है। यहां पर किस तरह के लोग आते हैं, जो सोशलिस्ट समाजवाद लोग हैं, समाजवादी वाले लोग, राइट, समाजवाद सोशलिज्म वाले, socialism, right. Then downward you can see here communist, communist जो बिल्कुल मतलब जैसे आप लोगों ने देखा होगा जेएनयू के बारे में बोला जाता है कि जेएनयू एज एन इंस्टीट्यूट जो है ना वो कहीं ना कहीं कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को प्रमोट करता है। अब देखो सबके अपने पर्सपेक्टिव है, but the thing is that आपको यह समझना होगा यहां पर कि जो लेफ्ट विंग वाले लोग होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं एकदम से रेवोल्यूशन की बात करते हैं, right. Now we move on to the right wing. अब देखिए राइट विंग वाले, जैसे आप लोगों ने देखा होगा भारत में बीजेपी सरकार जो है वो राइटिस्ट या राइट विंग में उसको हम लोग काउंट करते हैं, राइट। तो राइट विंग वाले कौन लोग होते हैं? ये वो लोग होते हैं जैसे जो ट्रेडिशनल विचारधारा के होते हैं, ट्रेडिशनल, ठीक है, जैसा चल रहा है वैसा चलने दो। यहां पर रेवोल्यूशन की बात हो रही है, यहां पे ट्रेडिशनलिज्म, राइट। और बीच में जो लोग आते हैं वो आते हैं लिबरलिज्म। लिबरलिज्म, जहां भी वर्ड इज्म आ जाए ना, इसका मतलब ही होता है आइडियोलॉजी, इसका मतलब ही होता है क्या गाइस, आइडियोलॉजी। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझते हैं। Now here you can see this कि what is left-wing extremism. पहले मैंने आपको extremizm का मतलब बताया, फिर मैंने आपको लेफ्ट का मतलब बताया। Here you can see that that left wing extremism also known as the left wing terrorism, इनको लेफ्ट विंग टेररिज्म भी बोला जाता है, रेडिकल लेफ्ट विंग भी बोला जाता है, right. And they refer to the political ideologies, ये उस आइडियोलॉजी से बिलोंग करते हैं या उस ग्रुप से बिलोंग करते हैं which advocate for significant societal and political change, right. ये उस आइडियोलॉजी से बिलोंग करते हैं जो significant societal, societal and political change लेकर आते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट ने कोई पॉलिसी बनाई, इनको पसंद नहीं आई, तो इन्होंने क्या करा, वहां पे उसको मतलब उसका, आ, उसका यूज ना हो या फिर उसके फायदे जो भी हो रहे होंगे, मान के चलो गवर्नमेंट ने कुछ बनाया, रोड बनाया, तो इन्होंने रोड तोड़ दी। मतलब क्यों तोड़ दी? क्योंकि गवर्नमेंट का इन्हें विरोध करना था, ठीक है। उस मंत्री ने कुछ अच्छा काम करा था, सपोज करो कुछ अच्छा काम करा हो या फिर इनडायरेक्टली लैंड रिफॉर्म करे, लेकिन लैंड रिफॉर्म सक्सेसफुल नहीं हो पाए, सक्सेसफुल नहीं हो पाए, जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिस्ट वाले लोग थे वो कहीं ना कहीं मैनिपुलेट करना चालू करे और उसके बाद वो लैंड रिफॉर्म के चलते उन्होंने क्या करा, अटैक करना चालू कर दिया। The point here what I am explaining is that कि गवर्नमेंट का विरोध करना ही चालू कर देते हैं। अब क्यों करते हैं, अभी धीरे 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 हम इस टॉपिक में एंटर करने वाले हैं। Now what are the factors responsible for growth of Naxalism या left-wing extremism in India? देखिए नक्सलवाद भी एक पार्ट है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का। नॉर्थ ईस्ट में भी लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म देखने को मिलता है। अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे ना, तो इंडिया के मैप में आप नोटिस करेंगे नॉर्थ ईस्ट हो गया, राइट, ये जो है रेड कॉरिडोर जैसे उड़ीसा हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, यहाँ पे दंतेवाड़ा डिस्ट्रिक्ट हो गए, राइट, आंध्र प्रदेश हो गए, तेलंगाना वाला रीजन हो गया, यहां पर आप देखेंगे मलकानगिरी हिल्स हो गई, बस्तर रीजन हो गया, कांकेर रीजन हो गया, राजनांदगांव रीजन हो गया, ये पूरा का पूरा जो एरिया है ना, इसको रेड कॉरिडोर बोला जाता है, रेड कॉरिडोर, राइट, क्योंकि यहां पे काफी ज्यादा क्राइम देखने को मिलते हैं, right, related to this like, और गवर्नमेंट ने भी काफी सारे एफर्ट लगाए हैं इनको कंट्रोल करने के लिए। लाइक फॉर एग्जाम्पल इंडिया की जो मेजर फोर्सेस हैं, सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स हो गई, चाहे रिजर्व पुलिस फोर्स हो गई, सीआरपीएफ के जवान हो गए, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स हो गई, इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस हो गई, सशस्त्र सीमा बल एसएसबी वाले लोग हो गए, ये सारे के सारे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म में, आप समझ रहे हैं ना, ये सारे के सारे लोग हैं ना लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को कर्व करने के लिए क्या कर रहे हैं? प्रयास कर रहे हैं, राइट। तो ये आपको याद करना होगा। Now you can see here, मैं जो फैक्टर्स की बात कर रहा था, वो आप फैक्टर्स को समझिए, फैक्टर्स को समझिए। देखिए गाइस, फैक्टर्स में सबसे पहला फैक्टर क्या है, क्यों LeftWing Extremism हमारे भारत में पनप रहा है। देखिए पहला पॉइंट क्या है, marginalisation of minorities and backward classes. Bharat में आप लोग जानते हैं वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डिवीजन्स जो है सोसाइटी में काफी ज्यादा है। Vertical as well as horizontal division is very high in our Indian society, right. तो marginalisation of minorities, minorities means कई क्षेत्र में आपने देखा होगा कि कोई पर्टिकुलर धर्म के लोग जो हैं वो माइनॉरिटी में हैं और कुछ पर्टिकुलर धर्म के लोग हैं वो मेजोरिटी में है, राइट। तो मेजोरिटी डोमिनेट कर जाती है माइनॉरिटी पे। अगर आप मणिपुर की बात करें तो मणिपुर में भी तो यही हो रहा है, कुकी और मेटी ट्राइब में लड़ाई क्यों हो रही है, मेजोरिटी माइनॉरिटी कॉन्फ्लिक्ट है, राइट। नाउ पहला पॉइंट हो गया। दूसरा, exploitation of natural resources. Bharat में आप देखेंगे जो सरकार है, जैसे मान के चलिए सरकार के अगेंस्ट में मैं नहीं बोल रहा हूं, लेकिन सरकार है उसने एक्सप्लॉइट करना चालू करा मिनरल के रिसोर्सेज को। अब उस पर्टिकुलर क्षेत्र में जो लोग रहते हैं अगर उनको फायदा नहीं होगा तो वो लोग तो कहीं ना कहीं परेशान होंगे ना, right. Point here is that कि एक्सप्लॉइटेशन अगर नेचुरल रिसोर्स का हो रहा है और जिस जगह पे हो रहा है वहां की ट्राइब्स वहां पे डेवलप ही नहीं हो पा रही है। फॉर एग्जाम्पल झारखंड में ये स्थिति देखने को मिली, छत्तीसगढ़ में ये स्थिति देखने को मिली। Similarly in Telangana also we witness the same situation, right. Then next one is inadequate access to basic services. For example आप देखेंगे India में आ, हर शहर में सारी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, रोटी कपड़ा मकान बढ़िया तरीके से मिल जाता है। आप भोपाल जैसे शहर में हो, चाहे दिल्ली में हो, चाहे मेट्रोपॉलिटन कोई भी सिटी हो, तो जो अर्बन प्लानिंग है उस पर तो काम करा जाता है, लेकिन जो रूरल एरिया है, जो वो एरिया है जो मैप पे दिखता ही नहीं है, उसका क्या? तो inadequate access to basic services and education, right. तो वहां पे ना हेल्थ केयर की फैसिलिटी है, वहां पर ना डॉक्टर अवेलेबल है, ना एजुकेशन अवेलेबल है, ना रोड अवेलेबल है। हालांकि सरकार ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत रोडवेज को प्रॉपर तरीके से विलेजेस से कनेक्ट करा भी है, but the problem here is that कि उतना भी इंप्लीमेंटेशन जितना होना चाहिए वो कहीं ना कहीं लैक कर रहा है। Now next one is ideological. देखिए आइडियोलॉजिकली भी अगर अपन देखें कि कुछ लोग आइडियोलॉजिकली भी इतने ज्यादा हो जाते हैं कि नहीं अब तो हमें इस तरह से ही रेवोल्यूशन लाना होगा, राइट। जैसे माओवाद हो गया, मार्क्सवाद हो गया, तो ये लोग रेवोल्यूशन की बात करते हैं, राइट, डायरेक्ट रिवॉल्ट की बात करते हैं। गांधी जी हैं वो रिवॉल्ट की बात नहीं करते, वो साइलेंट रिवॉल्ट की बात करते हैं कि इंसान को चेंज करो, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है। तो ये एक कारण बन गया। Then next one you can see here affluence of external actors as well as support, right. जैसे जो भी बाहर के इन्फ्लुएंस, सॉरी एफ्लुएंस नहीं, influence of external actors and support. आप देखेंगे चाइना हो गया, राइट, पाकिस्तान हो गया, राइट, ऐसे करके ये जो लोग हैं ये कहीं ना कहीं India में क्या बोलते हैं, औजार भी दे रहे हैं, गन्स भी दे रहे हैं, सप्लाई करते हैं, बॉम्ब्स भी सप्लाई करते हैं और आइडियोलॉजिकली इंडोक्ट्रिनेट भी करते हैं लोगों को, राइट। तो this is also one of the biggest problem. Then militarization and human rights violation. आप India में विटनेस करेंगे कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन देखने को मिलते हैं कहीं ना कहीं। जो ह्यूमन राइट करके कमीशन भी बना हुआ है, अगर उसके केसेस के बारे में आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि India में ह्यूमन राइट वायलेशन होते रहते हैं। अब उसमें से भी, जैसे आप लोगों ने एक मूवी देखी होगी, मूवी का नाम तो मुझे याद नहीं आ रहा है, तो एक मूवी देखी होगी रेड कॉरिडोर से ही रिलेटेड है, राइट। ऐसी कई सारी और भी मूवीज बनी हुई है, राइट, तो वो आप देखेंगे। Then historical injustices also, land reform, for example land reform India में हुए सपोज करिए, लेकिन लैंड रिफॉर्म का जो फायदा मिलना चाहिए था, लैंड रिफॉर्म का जो असली फायदा, लैंड रिफॉर्म का जो असली फायदा है किन तक मिल जाना चाहिए था? इन लोगों तक जो पुअर थे, राइट, ये पुअर लोग थे, पुअर लोग थे, वहां तक गए ही नहीं, राइट। लैंड रिफॉर्म के चलते उनकी जमीन तो ले ली गई, लेकिन उनको यहां से दूसरी जगह ट्रांसफर कर दिया गया, यहां से दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया गया, राइट। तो ये एक कारण बन जाता है। Then historical injustice, मैंने आपको बताया हिस्टोरिकल इनजस्टिस, हिस्टोरिकल इनजस्टिस की अगर हम बात करें गाइस, हिस्टोरिकल इनजस्टिस की अगर हम बात करें तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है। Then next one is unemployment and lack of livelihood opportunities. अगर हम बात करें अनएम्प्लॉयमेंट की गाइस, देखिए अनएम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है। आप देखेंगे कि सबको एम्प्लॉयमेंट नहीं देती सरकार और दे भी नहीं सकती, right. That is why our honourable prime minister Modi ji focus करते हैं कि भाई नौकरी लेने वाले नहीं, नौकरी देने वाले बनो। इसलिए एंटरप्रेन्योरशिप, स्टार्टअप, इस पर फोकस करा जा रहा है अभी की सरकार के द्वारा। But the thing is that कि हिस्टोरिकली अगर हम देखें तो लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज उतनी अवेलेबल थी ही नहीं। Now you know what, जो Left-Wing एक्सट्रीमिस्ट होते हैं ये किसको टारगेट करते हैं, पहले तो आपको ये समझना होगा। देखिए ये गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस को टारगेट करते हैं, ये लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को टारगेट करते हैं, प्राइवेट प्रॉपर्टी को टारगेट करते हैं। मतलब ये आपको याद रखना पड़ेगा, government institutions, law enforcement agencies, private institutions, कई सारे सरकारी अधिकारी, आला अफसर लाइक IAS ऑफिसर्स, इवन मंत्री, राइट, मिनिस्टर्स, ये सारे के सारे टारगेट होते हैं। यहां पर मैंने आपको बता ही दिया है। Now why LWE propagated in India, right? LWE क्यों भारत में प्रोपोगेट कर, देखिए क्यों, क्योंकि भारत में मार्जिनलाइज्ड लोग, राइट, जो इंडोक्ट्रिनेट हो जाते हैं, ये वाले लोग काफी ज्यादा, काफी ज्यादा मात्रा में अवेलेबल हैं, ठीक है। ये कहीं ना कहीं पीड़ित है और पीड़ित तबके की बात यही होती है कि अगर आप थोड़ा सा उसको एक्साइट करोगे, वो एक्साइटिंग जैसे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन होता है ना, उसकी तरह वो एक्साइटिंग स्टेज में जाते हैं, राइट। तो उन लोगों को कहीं ना कहीं कन्वर्ज करना या फिर उनकी कंसेंट लेना बहुत ज्यादा आसान है। और कहीं ना कहीं ये लोग ऐसे भी हैं जो हिस्टोरिकली, हिस्टोरिकली इनकी काफी ज्यादा पिटाई हुई है, <laughs> ये भी आप बोल सकते हैं। लाइक पॉवर्टी से देख रहे हैं, माल न्यूट्रिशन देख रहे हैं, हंगर देख रहे हैं, हेल्थ फैसिलिटीज उपलब्ध नहीं है, तो ये सारे के सारे कारण बन जाते हैं। Now talking about the status in India, देखिए ये न्यूज में क्यों है, क्या है कि भारत सरकार ने काफी अच्छा एफर्ट लिया है और उसके चलते हमारे भारत में अभी जो Left-Wing Extremism की गतिविधियां हैं कहीं ना कहीं कम हुई हैं, राइट। जैसे for example it come down by 76% in 2022 as compare to 2010, right. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, आप अपने आंसर्स में ये जरूर इस डेटा को लिखिए। So there has been a decrease in geographical spread violence as only 46, 46 districts are reported, right. तो ये हो गया। नाउ रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स, अब देखिए मेन जो रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स है ना, जो मतलब, मतलब क्या है, तो 2006 में एक कमेटी बनी थी, ये आप जरूर याद रखिएगा, जिसका नाम है बंदोपाध्याय कमेटी। 2006 में जो कमेटी आई थी इसका नाम था Bandopadhyay, Bandopadhyay committee on Left-Wing Extremism, Bandopadhyay committee on Left-Wing Extremism. इन्होंने क्या बोला, इन्होंने कहा कि पहले आप आइडेंटिफाई करो गवर्नेंस के गैप्स को। फॉर एग्जाम्पल जहां जहां समस्या है, हेल्थ हो चाहे एजुकेशन हो, जहां जहां समस्या है उनको आइडेंटिफाई करो। जैसे for example you can see here extensive discrimination देखने को मिला ट्राइबल्स में, तो भाई वो डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो रहा है उस पर काम करो। देन socio-political और कल्चरल स्पेयर्स जो भी है, राइट, वहां पर डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिला तो वो भी एक बहुत बड़ी समस्या है, क्यों हो रहा है उस पर बात करिए। Primary causes of Naxalites proliferation, क्या क्या और भी कारण है उनको आप देखिए और उस पर काम करिए, राइट। तो ये हो गया identify the governance gap, right. Then second point is socio economic disparities, socio economic disparities जिसको मैं बोलता हूं vertical and horizontal divisions, vertical and horizontal divisions in society, in society, ये आपको याद रखना पड़ेगा, right. Here you can see here कि जो लार्ज सेक्शन है ना पॉपुलेशन के, वो कहीं ना कहीं पॉवर्टी में रह रहे हैं, कई सारे इश्यूज को फेस कर रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट फेस कर रहे हैं, right. Access to basic amenities कहीं ना कहीं देखने को नहीं मिल रही है, बेसिक अमेनिटीज लाइक रोटी कपड़ा मकान ही अवेलेबल नहीं है, राइट। तो भाई लोग, लोग तृप्त हो जाएंगे ना सरकार से, इसलिए वो फिर Left-Wing Extremism की तरफ बढ़ते हैं। तो वही गवर्नमेंट को फोकस करना चाहिए सोशियो इकोनॉमिक डिस्पैरिटीज को कम करने की तरफ, राइट। ये हो गया सेकंड पॉइंट इन्होंने जो बताया था। Third one is land alienation and displacement. जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, क्या होता है कई बार सरकार को लैंड को लेना पड़ता है लोगों से, सरकार को क्या चाहिए, जमीन चाहिए, जमीन से उन्हें रोड बनाना है, रोड बनेगी तो डेवलपमेंट होगा, right. You know very well connectivity improve होगी, ब्रॉडबैंड हाईवेज बन रहे हैं, राइट। तो smart cities develop, smart villages के बारे में बात कर रही है गवर्नमेंट, राइट। तो urban amenities to the rural areas, right. तो उसी को हम बोलते हैं ना स्मार्ट गवर्नेंस, राइट। तो बात ये है ना कि सरकार को चाहिए क्या, लैंड। सपोज करिए सरकार को चाहिए लैंड, राइट। अब वो लैंड किससे लेगी, गांव से लेगी। अब गांव में जो लोग रह रहे थे विलेज में, जो लोग रह रहे थे वो सारे के सारे सारे के सारे लैंड लेके रखे हुए थे। अब गवर्नमेंट ने क्या करी है, उस लैंड को पर्टिकुलर ले लिया और गवर्नमेंट ने बोला कि अब हम लोग आपको इसके बदले एक तो नौकरी देंगे, ठीक है, नौकरी देंगे, छोकरी नहीं, नौकरी देंगे, मतलब नौकरी मींस एम्प्लॉयमेंट देंगे। उसके अलावा हम आपको एक दूसरे क्षेत्र में लैंड भी देंगे। सपोज करिए ये जो लैंड गवर्नमेंट ने ली है ये कैसी है, फर्टाइल थी, लेकिन अब गवर्नमेंट ने दूसरी जगह पर जो लैंड दी है तकरीबन 400 किलोमीटर दूर, वो लैंड कैसी है, अनफर्टाइल है। अब आप बताइए, भारत जैसे देश में जब एग्रेरियन इकोनॉमी है, एग्रेरियन इकोनॉमी पे हम लोग बिल्कुल बिल्कुल काम करते हैं, राइट, तो आप खुद से सोचिए ना कि एग्रेरियन इकोनॉमी वाली हमारा कल्चर है और वहां पर अगर फर्टाइल के बदले इनफर्टाइल लैंड दी जाए या फिर नौकरी ना मिले, राइट, तो बंदा तो परेशान हो जाएगा। Because of that, because of that people get towards the left-wing extremism, right? Then next point is Adivasi rights. जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स है, जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा, एक होता है शेड्यूल्ड कास्ट और एक होता है शेड्यूल्ड ट्राइब। जो शेड्यूल्ड ट्राइब होता है वो सारे के लोग, वो सारे लोग जो होते हैं ना, उनको हम बोलेंगे geographically segregated, segregated, geographically segregated peoples, right. तो यहां पर आप देखेंगे जो आदिवासी राइट्स है, right, India is home to significant number of Adivasis who are indigenous communities with their distinct cultural and traditions, right. तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। Then next one is guys, जो बंदोपाध्याय कमेटी के बाद में, हाँ ये सब तो मैंने आपको बता ही दिया है, right. Now we move on to the government के क्या इनिशिएटिव्स रहे हैं। गवर्नमेंट ने भी काफी कुछ अच्छा स्टेप्स लिया हुआ है। तो गवर्नमेंट ने सबसे पहला, गवर्नमेंट ने क्या करा, एक पॉलिसी बनाई है, its name is national policy and action plan, ठीक है। अब ये कब बनाई गई थी, ठीक है, 2015 में, राइट, ये पॉलिसी बनाई गई थी। और इस पॉलिसी के तहत गवर्नमेंट ने क्या, गवर्नमेंट ने कहा कि हम जो सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो कैपेबिलिटीज हैं फोर्सेस की, उनको एनहांस करेंगे, जितना हो सकता है गवर्नेंस पे फोकस करा जाएगा, गुड गवर्नेंस पे फोकस करा जाएगा, गुड गवर्नेंस पे फोकस करा जाएगा, राइट, डेवलपमेंट पे फोकस करा जाएगा, राइट्स एंड एंटाइटलमेंट्स जितने भी हमें देना है, राइट, वो सारे के सारे दिए जाएंगे, right. The point here what I am telling is that कि जो भी ग्रीवेंसेस है ना, उनको रिड्रेस करने की बात सरकार ने करी। समझ में आया? I hope you get my point till here, right. Now we move on to the government initiative हो गया। अब गवर्नमेंट के इनिशिएटिव में ही हम थोड़ा सा मतलब इन्होंने क्या क्या बोला था, for example focus on the socio economic development, क्या सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे फोकस करा जाए, राइट। और सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक समाधान करके इनिशिएटिव, समाधान करके, यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग सर को कितने अच्छे से मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि इन्होंने समाधान निकाल दिया, ठीक है। तो समाधान इनिशिएटिव सरकार लेकर आई। अब समाधान है क्या? Samadhan is one stop solution for left wing extremist problem. अब वन स्टॉप सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है? जैसे आपने देखा होगा, राइट, जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है काफी मतलब निमोनिक्स टाइप के एफर्ट्स लगाती है और देती भी है लोगों तक, नीति आयोग, <laughs> राइट। ऐसे ही समाधान इनिशिएटिव आया है। अब समाधान का मतलब क्या है गाइस? Samadhan it encompass the entire strategy of government, government from short term policy to long term policy formulated at different layers, different layers. Samadhan initiative को आप एक बार पढ़ लीजिए, यहां पर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ले लीजिए, आई होप ले लिया होगा, राइट। तो ये एक ऑपरेशनल डॉक्ट्रिन है। क्या है गाइस? ये एक ऑपरेशनल डॉक्ट्रिन है, याद रखना है, एक ऑपरेशनल डॉक्ट्रिन है, राइट, ऑपरेशनल डॉक्ट्रिन है। और समाधान में आप नोटिस करेंगे क्या क्या है। एस का मतलब है स्मार्ट पुलिसिंग एंड लीडरशिप। हमारे यहाँ आपने विटनेस करा होगा, अभी तो ठीक ही है, लेकिन पहले के समय में जब कारगिल का युद्ध हुआ था ना, तो मतलब तमंचों वाली बंदूक से लड़ाई कर रहे थे, राइट। आज भी आपने देखा होगा कि कांस्टेबल होते हैं, जब बॉम्बे में टेररिस्ट अटैक हुआ था तो उस टाइम पर कौन सी बंदूक थी अवेलेबल थी? डंडे थे, राइट, जो कांस्टेबल्स हुआ करते थे, राइट। तो समस्या क्या है ना, बहुत सारी है हमारे यहाँ, जो इंफ्रास्ट्रक्चर बॉटलनेक है वो देखने को मिलता है। देन स्मार्ट पुलिसिंग की जरूरत है, लीडरशिप की जरूरत है। आप समझ रहे हैं, समाधान के एस का मतलब है smart policing and leadership. A का मतलब क्या है? एग्रेसिव स्ट्रेटेजी। जो गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी होनी चाहिए वो काफी एग्रेसिव होना चाहिए कि कैसे भी करके इसको या तो करो या मरो वाली स्थिति कि हाँ भाई एफर्ट लगाना है, पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करना है और इंप्लीमेंट करने के बाद खत्म कर देना है, राइट। जो Left-Wing Extremism वाले एरिया से वहां पर धीरे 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 इन सब चीजों को डेवलपमेंटल फ्रूट्स जाएंगे तो ऑटोमेटिकली जो Left-Wing एक्सट्रीमिस्ट हैं वो सारे के सारे गवर्नमेंट की तरफ या गवर्नमेंट के प्रो में कन्वर्ट होना चालू हो जाएंगे, right. Then motivation and training, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? मोटिवेशन दो, ट्रेनिंग दो। Then actionable intelligence, guys actionable intelligence का मतलब क्या होता है कि भाई जो भी गैदर करो, जैसे सीबीआई है, राइट, सीबीआई हो गया, सीआईडी, जितने भी हमारे यहाँ के विंग्स हैं, सारे के सारे जो इंटेलिजेंस विंग्स हैं, सारे के सारे विंग्स जो है इंटेलिजेंटली एक साथ मिलके कोऑपरेट करके कोऑर्डिनेट करके काम करें, डैशबोर्ड बनाए जाएं डेवलपमेंट और की परफॉर्मेंस इंडिकेटर का, राइट। देन हार्नेस करिए जाए टेक्नोलॉजी को for development and security. For example आप खुद से सोचिए ना, साइबर सिक्योरिटी बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट, लेकिन अब हम लोग साइबर सिक्योरिटी को इतना ज्यादा मतलब तवज्जो नहीं देते थे, डेवलप्ड कंट्रीज ने दिया था स्टार्टिंग में, अब हम लोग देना चालू करें अभी प्रेजेंट में 21वीं शताब्दी में, लेकिन उसके पहले cyber security not at all loophole for our, our country, right. तो ये एक प्रॉब्लम हो गई थी। The problem here you need to understand is that कि गवर्नमेंट का कहना है कि भाई हार्नेस करिए टेक्नोलॉजीज को, डेवलपमेंट करा जाए, सिक्योरिटी को एनहांस करा जाए। देन एक्शन प्लान बनाया जाए, किसके लिए जी? एवरी थिएटर, मतलब एक प्लान होना चाहिए, प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए, राइट, एक प्रोटोकॉल होना चाहिए जिसके तहत काम करा जाए। Then last one is no access to financing, right. क्या होता है, Left-Wing एक्सट्रीमिस्ट के पास पैसा कहाँ से आ रहा है, वो एम्प्लॉयमेंट कहाँ से ले रहे हैं, उनके पास बंदूक कहाँ से आ रही है, ए के फोर्टी सेवन वो अगर चला रहे हैं तो कहाँ से आ रही है, कहीं ना कहीं स्मगलिंग हो रही है, चाइना दे रहा है, पाकिस्तान दे रहा है, या कोई दूसरे कंट्रीज जो हैं जो चिढ़ते हैं वो दे रहे होंगे, राइट। तो याद रखना है आपको नो एक्सेस टू फाइनेंसिंग, अगर हम इनके फाइनेंस को ही कट कर देंगे तो कैसे भी करके Left-Wing Extremism भी धीरे-धीरे खत्म हो जाएगा। अब आखिरी में मैं दो तीन मिनट में वे फॉरवर्ड दे देता हूं, राइट। सो वे फॉरवर्ड में कम्युनिटी एंगेजमेंट एंड डायलॉग पहला point, community engagement and dialogue is very important. आप कम्युनिटी से ही बात करो डायरेक्ट, कम्युनिटी को क्या चाहिए उससे एंगेज करो, राइट। डायलॉग रखिए कि भाई क्या डिबेट, डिस्कशन, डायलॉग, ये पार्ट है डेमोक्रेसी का, right. Then youth entrepreneurship and startup incubation, right. तो गवर्नमेंट को फोकस करना चाहिए यूथ पर कि भाई यूथ जो है वो पढ़ें, एंटरप्रेन्योरियल लेवल पे काम करें, स्टार्टअप पे काम करें, ताकि एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, और employment is always good, right. Then ecological और सस्टेनेबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव पे काम करा जाए, एम्पावर करा जाए लोकल पीस एम्बेसडर्स को, जितने भी लोकल पीस वाले लोग हैं एम्बेसडर्स हैं उनका एम्पावर करा जाए, राइट। जो कि मतलब कुछ गुरु होते हैं ना, धार्मिक गुरु जिसको हम बोल सकते हैं, राइट, तो वो सारे के सारे गुरु जितने भी होते हैं तो उनको बोला जाए कि हाँ आप मोटिवेट करिए, ठीक है, जनता को भी मोटिवेट करिए कि इस तरीके की गतिविधियों में संलिप्त ना हो, right. Then next one is last one, last point is social impact bonding. Government को ट्रस्ट जो डेफिसिट है ना, जो आप देख पा रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो लोग हैं उनमें ट्रस्ट की भावना नहीं है, तो ट्रस्ट डेफिसिट पे काम करना चाहिए ताकि उसको फिल करा जाए और ट्रस्ट को स्टैब्लिश करा जाए। That is you know like the real power of democracy. और गवर्नमेंट अगर इस पे काम करेगी सो 100% Left-Wing Extremism खत्म होगा। So that's all from my side guys. So you can see here iasorigin काफी सारे कोर्सेस चला रहा है, plus courses, right, standard courses, premium courses, right. So इसमें काफी कुछ अवेलेबल है, बेनिफिट्स है लाइक लाइव क्लासेस के एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, Currentaffairs के तगड़े वाले पीडीएफ मिलेंगे, देन इकोनॉमिक सर्वे की सारी की सारी क्लास होंगी, मेंटरशिप अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यूपीएससी की तैयारी में, देन एसे राइटिंग, आंसर राइटिंग, पूरे के पूरे कुछ टेस्ट सीरीज जो भी अवेलेबल है वो सारी की सारी अवेलेबल होंगे, and you can read further, you can go and see the website of iasorigin. So that's all from my side guys. Thanks a lot for listening as usual, very patiently. Bye bye. Take care.